हेलो फ्रेंड्स, आज कुछ एडवांस स्टाइल मेथड्स के बारे में देखते हैं। ये EO मशीन है, ETO मशीन भी बोलते हैं। इसका साइकिल 16 आवर्स का होता है। इसमें एथिलीन ऑक्साइड जो गैस है वो यूज़ किया जाता है। लो टेम्परेचर का होता है, इसमें टेम्परेचर 37 टू 63 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है। इसका जो टाइम ड्यूरेशन रहता है वो रहता है 12 से 14 आवर्स और कहीं पे 16 आवर्स भी लगता है इसमें। और मोस्टली 16 आवर्स आपको सही करना है। ये इसका रेपर है। इन मशीनरीज के अंदर क्या होता है कि आप स्पेशल टाइप के रेपर में पैक करके किसी इंस्ट्रूमेंट या मटेरियल को आप डालते हैं। तो ये जो रेपर है ये ETO के लिए है, ये EO गैस से ही रिएक्टिव रहता है। इस पे जो इंडिकेटर्स जो आपको बॉर्डर लाइन पे जो इंडिकेटर्स दिख रहे हैं, जैसे ये ग्रीन कलर का जो इंडिकेटर है, इसका मतलब है कि ये अभी स्टाइल प्रोसेस से गुजरा नहीं है। जब जैसे ये EO गैस के टच में आएगा और पूरे साइकिल से गुजरेगा, उसके बाद ये येलो कलर में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो अगर ये अनस्टाइल है तो आपको ग्रीनिश ब्लैक दिखेगा, और अगर ये स्टाइल हो गया तो उसके बाद आपको ये इस हिसाब का दिखेगा। तो अभी ये अनस्टाइल है, स्टाइल होने के बाद दोनों साइड पे आपको इसके जैसा दिखेगा। अभी जो पहले जो ग्रीनिश ब्लैक दिख रहा था वो भी ऐसा हो जाएगा। तो इसका मतलब ये प्रोसीजर है जो कंप्लीट हो चुका है और ये इसके अंदर का मटेरियल है वो स्टाइल हो चुका है। मोस्टली जो 50% मटेरियल होता है सर्जिकल फील्ड में जो काम आता है, जैसे ड्रेप हो गया और बहुत सारी पैकिंग्स हो गई, सीट हो गई, उन सबको EO किया होता है। EO से आप उसको स्टाइल कर सकते हैं, जैसे ग्लव्स हो गया, ग्लव्स को भी कर सकते हैं। और इसमें और कोई भी मेथड Autoclave के अलावा नहीं है आपको लीलन को स्टाइल करने का, लेकिन आप EO से लीलन को भी स्टाइल कर सकते हैं। ठीक है, और उसके बाद ज़्यादा डिटेल में मैं अगर कोई लेक्चर बनाऊंगा उस पर तो बताऊंगा। ये जो रेपर है ये है प्लाज्मा साइकिल का, Plasma sterilization method का, जो एएसपी टेक्निक से बना हुआ है और ये एडवांस टेक्नोलॉजी है। इसके अंदर जो साइकिल का ड्यूरेशन रहता है वो 51 मिनट का रहता है, जो सबसे एडवांस है। और इसके अंदर हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो गैस है वो यूज़ किया जाता है। और ये जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी बनाती है। ये रेपर बहुत ही स्पेशल टाइप का है, जिसमें एक साइड प्लास्टिक लगा होता है, एक साइड ये आपको जो पेपर के जैसा दिख रहा है, लेकिन इसके अंदर बहुत ही माइक्रो पोर्स होते हैं जो आप जब आप इसको प्लाज्मा साइकिल से गुजारते हैं तो वो पोर्स एक स्पेशल गैस के प्रेशर पे आने के बाद और टेम्परेचर के बाद वो सील हो जाते हैं। तो साइकिल कंप्लीट होने के बाद वो माइक्रो पोर्स से कुछ आ, मतलब एक्सचेंज नहीं होता है। तो ये सिंगल टाइम काम में आने वाला रेपर है, इसको आप डबल यूज़ नहीं कर सकते। देखो सेकंड साइड में इसके ओनली प्लास्टिक है और यहाँ जो ये जिपर लगा हुआ है इसे आप बंद कर सकते हो, इसके ऊपर से निकाल के इसमें टेप है ये।
इसका इंडिकेटर है जो वो रेड कलर का होता है, डार्क रेड कलर का अनस्टाइल में, और जब ये प्रोसीज हो जाता है तो वो स्टाइल होने के बाद ये ब्राइट येलो कलर का हो जाता है। ठीक है, तो अगर इसके अंदर आप वायर्स, कोई भी शार्प मटेरियल है, किसी भी टाइप का थ्रेड है, आप प्लाज्मा कर सकते हो। उसकी किसी भी टाइप की स्ट्रेंथ में कोई चेंज नहीं आता है, ना उसकी शार्पनेस कम होती है किसी इंस्ट्रूमेंट की, क्योंकि ये बहुत ही लो टेम्परेचर पे रहता है और ये गैस का गैस से होने वाला स्टाइल मेथड है। और ये देखो स्टाइल होने के बाद इसका जो कलर का है वो ब्राइट येलो कलर का हो जाता है, और जो अनस्टाइल है उसमें ये डार्क रेड कलर का रहता है। इसके अंदर आप किसी भी शार्प मटेरियल को कर सकते हो, थ्रेड को कर सकते हो, किसी भी ट्यूबिंग सिस्टम को कर सकते हो और रबर को भी कर सकते हो। हर टाइप की चीज़ को इसमें आप प्लाज्मा कर सकते हो और उसका ड्यूरेशन इक्यावन मिनट का रहता है। साइकिल का जो ड्यूरेशन है वो अलग अलग स्टेज में बटा होता है, वो आपको मैं डिटेल में एक लेक्चर के अंदर बताऊंगा। और ये जो मशीन है इसके अंदर प्लाज्मा किया जाता है, इसको प्लाज्मा मशीन के नाम से जाना जाता है। इसमें ऊपर जो स्क्रीन है इसमें आपको सब टाइप के जो इसके इंस्ट्रक्शन है वो मिलेंगे, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। साइकिल इक्यावन मिनट का रहता है, इसमें जितने भी फेजेज हैं सब फेजेज इसमें दिखाएंगे। और इस गेट को बंद करके आप साइकिल स्टार्ट कर सकते हो। उसके बाद साइकिल कंप्लीट होने के बाद गेट खोलो और आप अपना जो सामान है वो निकाल सकते हो। ये जो रेपर होता है ये सिंगल टाइम यूज़ होता है। इसके अलावा जो आजकल आजकल क्या जो Autoclave यूज़ होता है उसके अंदर 121 डिग्री सेंटीग्रेड पे 15 आईपीएस का प्रेशर होता है, उसका भी इंडिकेटर होता है। ये मोस्ट कॉमन इंडिकेटर्स यूज़ किए जाते हैं उसमें, जो स्टीम पे रिएक्टिव होता है। एक जो एक टेप आती है Autoclave टेप बोलते हैं उसको, वो आप गूगल कर सकते हो, उसमें भी वो डार्क ब्राउन हो जाती है स्टाइल के बाद। पैकिंग में वाइट कलर की आती है, Autoclave के बाद डार्क ब्राउन हो जाती है। सेकंड वाली देखो।